Hey everyone, welcome back to my YouTube channel. It's me Puja and today I am going to share with you my this brown smokey eye makeup look. Video अच्छी लगे तो please like कर देना, channel को subscribe कर लेना। सबसे पहले मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ एक facial oil जो कि है Oshiya Herbals से, और इसको मैं अपने पूरे फेस पे अप्लाई करके हैंड की मदद से अच्छे से मसाज कर लूँगी। These days मैं काफ़ी ज़्यादा facial oil यूज़ कर रही हूँ, तो यह मैंने अप्लाई कर लिया। नेक्स्ट नेक्स्ट मैं प्राइमर अप्लाई करूँगी और इसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ Blue Heaven का प्राइमर, और इसको मैं मेरी जहाँ जहाँ प्रॉब्लमेटिक्स एरियाज है उस पर मैं अच्छे से अप्लाई कर लूँगी। इससे मेरी पोर्स भी ब्लर आउट हो जाएंगे और फेस को एक स्मूथनिंग इफेक्ट भी मिलेगा। नेक्स्ट मैं प्राइमर के बाद अप्लाई करूँगी एक फाउंडेशन, और इसके लिए मैं यूज़ करी हूँ Wet n Wild की foundation in the shade golden beige, और इसके साथ जो स्पैचुला आता है मैं इससे ही अपने पूरे फेस पे फाउंडेशन को अप्लाई कर लूँगी। This is slightly light for my skin tone. I think मेरे स्किन टोन के लिए डेजर्ट बेज सही रहेगा, लेकिन मेरे पास फ़िलहाल वो नहीं है, अभी लॉकडाउन चल रहा है तो मैं इसे परचेज़ भी नहीं कर सकती, तो मैं अभी इसी से ही काम चला रही हूँ। दिखने में अभी थोड़ा वाइट लग रहा होगा आपको, लेकिन ये ऑक्सीडाइज्ड होता है और फुल फेस मेकअप करने के बाद ये सेट हो जाएगा। नेक्स्ट मैं यहाँ पे यूज़ करूँगी एक कंसीलर। इसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ Olivia की pen stick in the shade zero three, और इसको मैं जहाँ जहाँ मुझे कंसीलिंग की ज़रूरत है, जैसे under eye and bridge of the nose, forehead and chin पे अप्लाई करके एक ब्लेंडिंग ब्रश की मदद से इसको ब्लेंड आउट कर लूँगी। नेक्स्ट मैं अपने फेस को contour करूँगी और इसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ NY Bae की contour stick, और इससे मैं अपने पूरे फेस को contour कर लूँगी। मैं नोज़ पे भी कॉन्टोरिंग करूँगी क्योंकि मेरी नोज़ बहुत खूबसूरत है, इसीलिए मैं मजाक कर रही हूँ। नेक्स्ट इसको भी मैं एक ब्रश की मदद से ब्लेंड आउट कर लूँगी। इस तरह की ब्रश की मदद से क्रीम contour को ब्लेंड करना काफ़ी इजी हो जाता है। मैं ब्रश की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं है अभी देने का क्योंकि अभी लॉकडाउन चल रहा है, तो आप इसे परचेज़ भी नहीं कर सकते। नेक्स्ट ये मैं फेस को सेट करने के लिए यूज़ कर रही हूँ Blue Heaven का saphire loose powder, और इससे मैं अपने पूरे फेस को अच्छे से सेट कर लूँगी। देन मैं यहाँ पे यूज़ करूँगी मेरा फेवरेट ब्लश, और इसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ Wet n Wild की ये ब्लश। इसका शेड है मेलो वाइन, और इसको मैं अच्छे से अपने एप्पल्स ऑफ द चीक्स पे अप्लाई कर लूँगी। देन मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ Wet n Wild की highlighter in the shade precious petals, और इसको यूजुअली जहाँ जहाँ हाईलाइट करते हैं वहाँ अप्लाई करूँगी।
ऑलमोस्ट ये फेस मेकअप कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट मैं eye makeup करूँगी और इसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ मॉर्फी का हिल पैलेट और इसमें से मैं एक लाइट brown शेड को पहले पिक करूँगी और इसको मैं क्रीज पे ट्रांजिशन कलर के लिए प्लेस करूँगी और अच्छे से ब्लेंड आउट कर लूँगी। देन मैं यहाँ पे सेम पैलेट में से उससे थोड़ा डार्क brown शेड को पिक करूँगी और उसको उसके थोड़ा नीचे अप्लाई करके ब्लेंड कर लूँगी। नेक्स्ट मैं सेम पैलेट में से डार्केस्ट brown शेड को पिक करूँगी और उसको मैं पूरे आईलेट पे अप्लाई करके ब्लेंड करूँगी। Blending is most important guys, आप जितना ब्लेंड करोगे आपका eye makeup उतनी अच्छी तरीके से स्मोक आउट लगेगा। नेक्स्ट मैं एक ब्लैक शेड को पिक करूँगी, इसको लाइनर की तरह ड्रॉ कर लूँगी। मैं ज़्यादा थिक नहीं करूँगी, थिन ही रखूँगी, जस्ट स्मोक आउट इफेक्ट देने के लिए इसको इस तरह से ब्लेंड आउट कर लूँगी। सेम थिंग मैं दूसरे आइज़ के लिए भी करूँगी। नेक्स्ट मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ ये मेबलिन का Hypercurl mascara in the shade black और ये वाटरप्रूफ वाला है और इससे मैं अपने पूरे लैशेस को कोट कर लूँगी। लैशेस को कोट करने के बाद मैं फॉल्सीज यहाँ पे अप्लाई करूँगी और ये मैं ऑफ कैमरा ही अप्लाई कर लूँगी। तो ये है मेरा फाइनल फिनिश लुक। आपको ये लुक कैसा लगा मुझे नीचे comment करके ज़रूर बोलना। एंड गाइस प्लीज़ अच्छा लगा हो तो subscribe कर देना एंड बेल बटन को प्रेस कर लेना ताकि मेरी कोई भी फ्यूचर वीडियो आपसे मिस ना हो।
That's it for today's video. मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।